क्या कहेंगे इस पर के खुले में मुसलमानों को नमाज पढ़ने से रोक दिया गया है यह हमारे सम्विधान में आर्टिकल 19.1.b है जो कहता है कि आल सिटिजन्स हैब दे राइट तो पीसफुली एसेंबल विदाउट आम्स तो यह उस सम्विधान की धारा का घोर उलंगन है तमाम मैंने देखा आरे से की शाखाएं होती किसी का पैर काच लिया कर रहे करने दो जिसको अदादी होनी चाहिए तो यह तो बिल्कुल गलत आदेश हुआ है और मैं इसका घोर विरूद करता हम अगर हफ्ते में एक बार ही नमाज होती है वह भी यह बंद कर रहे हैं यह तरह की जो एक्टिविटी जारे से की तरफ से होती है या और किसी तन्जीम की तरफ से अगर इस पर भी मुसल्मान आबजेक्ट करते हैं तो क्या सरकार इसी तरह अपना अमल जाहिर करें अरे भाई यह सरकार के बारे मत पूछे हैं कि इनका चाई आधर रहा था कीजी तरह कर रहे हैं पागल पन किया जा रहे हैं कि जालने चाट साल कि बड़े अनकर वभाई मुझा इसे जानवर और दूनिया काती है अमेरिका ऊप खाती है योड़ुका एफरिका चाइना बशा रशा पाकिस्तान थाईलिया इवन ये अफगानिस पाकिस्तान थाइलेंड हमारे हिंदोस्तान में अभी में केरल होके आया हूं तो मैंने वहां भीफ खाया क्या कोई बुरी चीज नहीं दुनिया खाती है आप वो सब बुरे लोग है आप ही सादू संथ है हद कर दी पागलपन की वो कहते हैं कि सब गाय माता है क्योंकि वो देता है पागलपन की बाते हैं बेवकूफी की बाते हैं अब तुम के माता मानना पूझा करना लहाएं बेवकूफी की बात है गाये पाई जैसे घौडह कुता उता ब नहीं मानता हूं इसी तरह की इजहारे राये खुलकर करने के बाद नसीर उत्दीन शाह को पाकिस्तान बेजने की बाद कर दिखाओ अगर हिम्मत हो तो बेवकूफी की बात है ले कोई अकल की इस्तिमाल करो कि अकल बिल्कु खो गई तुमारी गाय माता है गाय देवी है पूलिस अफसर से ज्यादा एहमियत एक गाय की नजर आती है बुलंद शेहर का मामला जिस तरह से सामने है यह कि इस क्या बताएं अब हम जो हो रही है चासर मगर अब जैसे मैंने कहा अकबर अदाबादी का शेयर खबर देती है तहरी के हवा तबदील मौसम की तो बदल र होंprofits में उन्हों ब्रकषों होनाो में जड़ जादा थे जो अपने जोम में जोम मतलब घमंड जादाध ते जो अपने जोम में वह सब से कम होंगे तो यह जोम मे इनों चार साल से जिनका धिमान खराब हो गया था हिए पागल्पन किये जा रहे हैं और किये जारे हैं 2019 में आवाम किस तरह से सामने आएगी क्या आवाम के नतीजे होंगे देखिए क्या होने जा रहा है इस मुल्क में हम आपको बता दें इस मुल्क में बड़ा बहुत बुरा जमाना आ रहा है और ये लोकसभा चुनाव से शुरू होने जा रहा है और 10-15 साल चलेगा बहुत पच्चिस सीट पाएगी कॉंग्रेस भी 125 सीट तो 290 सीट ये रीजिनल पार्टी पाएगी और रीजिनल पार्टी यही किंग मेकर्स होएंगे जैसे सायद ब्रदर लेटर मुगल जो थे 1707 में औरंगजेब का इंतकाल हुआ उसके बाद मुगल एंपरेर जो थे लेटर मु इस दौनान बड़ा मारधार हुआ है देर सौ साल उसके बाद अंग्रेश शासनायत तब जाके स्टिबिलिटी आई कंट्री में तो ये मुगल लेटर मुगल का जमाना आने वादा है रीजिनल पावर्टी यह रेल पावर्ट होंगे और यह लोग भी इन में कुछ कॉमन त जितने भी नेता हैं हिंदुस्तान के उनकों देश से कोई प्रेम नहीं है बस पैसा बनाना सकता पाना यह इसाब उनमें है तो लहादा बहुत बुरा जमाना आ रहा है हिंदुस्तान में जो दस पंदरा बीच साल चलेगा बहुत बुरा जमाना आ रहा है एक चीज़ और द से यसब पूरा है कि समस्या कहा है बीजेपी की साथ समस्या कहा है समस्या यह बीजेपी को वोट बैंक है अपरकाश हिंदु वोट अपरकास में ब्राहमर शत निराजपूत बनिया यह सब अब सब मिला की करीब 20% होते हैं तो 20% पर तूँझ निकलता नहीं है व्यक्व चुन जीत सकते हैं, मैं कि 20% तो नहीं जीते हैंगे, तो कैसे एक तपका और 10-15% का आए है, तो एक ही तरीका है, कम्मिनल राइट कराओ, तो होने जा रहा है, बड़ा बुरा जमाना आ रहा है, मैंने कहा, बहुत बुरा जमाना इस देश में आ रहा है, मुसल्मानों के लिए बहु कर दो सकता है, मैं ह νा रहा है, बहुते हैं, कर दो सकता हैं, बाहन है तो होने रहा हैं, जा रहा है जाए हैं, थो एक हो आए है тов।